नमस्कार दोस्तों, pathfinder के modern indian history series में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है dr Mahipal Singh Rathore और आज lecture नंबर 56 में हम कंटिन्यू करेंगे 1945 से आगे की कहानी के बारे में। तो आपको याद हो तो पिछले lecture में मैंने आपसे डिस्कस किया था वेवल प्लान, उसके बाद आई थी शिमला कॉन्फ्रेंस, और ये वही समय है जब वर्ल्ड वॉर टू खत्म हो चुका है। तो देखिए, शिमला कॉन्फ्रेंस जब चल रही थी उस समय वर्ल्ड वॉर टू यूरोप में खत्म हो चुका था और अगस्त के महीने में जापान भी सरेंडर कर देता है, द्वितीय विश्व युद्ध पूरी तरह से समाप्त। और अब यूके बहुत ज़्यादा प्रेशर में है अपनी कॉलोनीज को आज़ादी देने के लिए, क्योंकि उस पर अमेरिका का दबाव है, यूएसए का, यूएन बन चुका है, यूएन का दबाव बन रहा है, और साथ ही साथ यूके बहुत ही कमज़ोर हो गया है। It is very difficult to hold on to its colonies. अब, अब यूके इतना ताकतवर नहीं है कि वो अपनी कॉलोनीज को अकेला संभाल सके। तो ऐसे में ये बात तय लग रही थी कि भारत को आज़ादी तो मिल जाएगी, लेकिन अभी भी किस रूप में आज़ादी मिलेगी इसके बारे में कोई स्पष्टता नहीं थी। याद कीजिए, muslim league और कांग्रेस ये दोनों आपस में सहमति नहीं बना पा रहे थे और शिमला कॉन्फ्रेंस भी इसीलिए फेल हो गई थी। तो यहाँ से आज हम आगे बढ़ेंगे और 1946 में Cabinet Mission के बारे में बात करेंगे। देखिए, Cabinet Mission शायद सबसे इंपॉर्टेंट अंग्रेजों की तरफ से अप्रोच था आज़ादी के लिए। भारत को आज़ादी देने के लिए अगर सबसे सीरियस मिशन कोई भेजा गया था तो वो Cabinet Mission था। इससे पहले याद होता आपको अगस्त ऑफर, क्रिप्स मिशन, ये सब आए थे, लेकिन ये सभी इतने सीरियस ऑफर्स नहीं थे। तो Cabinet Mission के बारे में हम चर्चा करेंगे। उसके बाद कैसे भारत में एक संविधान सभा बनती है, Constituent Assembly, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। इंटरिम गवर्नमेंट, इसको भी हम डिस्कस करेंगे, interim government, and finally Direct Action Day. तो Direct Action Day से दंगों की शुरुआत हो जाती है और इसके बाद अगले lecture में हम आज़ादी हासिल करेंगे। तो ये सेकंड लास्ट lecture होगा इस सीरीज़ का। आपको अगर इस lecture का पुराने लेक्चर्स के पीडीएफ डाउनलोड करने हैं तो आप मेरे Telegram channel doctor Mahipal Rathore sir से कर सकते हैं। Pathfinder के टेलीग्राम चैनल पे भी जुड़िए, वहां पर भी pathfinder चैनल पर आने वाले सभी लेक्चर्स की अपडेट्स आपको मिल जाती हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि राहुल सर इकोनॉमी की सीरीज चला रहे हैं, उसको जरूर फॉलो कीजिए। अगर आप में से कोई व्यूअर पहली बार मेरा हिस्ट्री lecture देख रहा है तो मैं आपको बता दूं कि ये एक पूरी सीरीज है। आप प्लेलिस्ट सर्च कर लीजिए pathfinder चैनल पर जाकर, Modern History की प्लेलिस्ट में आपको ये सभी लेक्चर्स मिल जाएंगे। लाइन से आप इन सभी लेक्चर्स को देख सकते हैं। मैंने इनके थंबनेल पर ही यहाँ पर ही लिखवा दिया है एल वन, एल टू, इस तरह से lecture नंबर्स आपको लिखे हुए मिल जाएंगे। मेरा मिडीवल हिस्ट्री का कोर्स शुरू हो रहा है यूट्यूब पर एक जनवरी दो हज़ार बाईस से। इन क्लासेस को जरूर देखें, मिडीवल हिस्ट्री आपको इससे काफी अच्छी समझ में आ जाएगी। Post independence history of India ये शुरू हो रहा है प्लस प्लेटफॉर्म पे। इस कोर्स का लिंक नीचे पहले कमेंट में आपको मिल जाएगा। अगर आप एक Unacademy प्लस सब्सक्राइबर हैं तो आप ऑलरेडी इस कोर्स को देख सकते हैं। अगर नहीं है तो Unacademy सब्सक्रिप्शन लेकर आप इसे अवेल कर सकते हैं। जिन फैकल्टीज से पढ़ने के लिए पहले आप महानगरों की तरफ जाते थे, दिल्ली की तरफ जाते थे, वो सभी टीचर्स अब Unacademy पर लाइव पढ़ाते हैं। तो यहाँ पर दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन हैं, प्लस और आइकॉनिक। आइकॉनिक का एक एडिशनल फीचर है, वो ये कि आपको वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी वाया आर एक्सपर्ट्स, और प्लस सब्सक्रिप्शन में आपको क्लासेस, टेस्ट सीरीज, नोट्स, ये सभी सुविधाएं मिलेंगी। वन ईयर सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं तो it will cost you around forty seven thousand rupees और ई एम आई पर अगर इसे लेंगे तो three thousand nine hundred rupees per month.
जो भी सब्सक्रिप्शन आप लेते हैं उसमें आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप महिपाल कोड का इस्तेमाल करके उस सब्सक्रिप्शन को अवेल करते हैं। ऑप्शनल के सब्सक्रिप्शंस भी यहाँ पर अवेलेबल हैं। जीएस और ऑप्शनल के कॉम्बो सब्सक्रिप्शन को, कंबाइंड सब्सक्रिप्शन को आप महिपाल कोड इस्तेमाल करने के बाद 55,000 रुपीज़ में अवेल कर सकते हैं। जैसे ही आप सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं तो हमारे एक बैच में एनरोल हो जाइए। हर वेडनेसडे को नए बैचेस बनते हैं, तो 29 दिसंबर से नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं। 31 दिसंबर को एक बहुत ही स्पेशल अनाउंसमेंट आप लोगों के लिए आने वाला है। अब आ जाते हैं हम 1945 पर। 1945 में गर्मियों में लड़ाई खत्म हो गई थी यूरोप में, मई 1945 में। उसके दो महीने बाद जुलाई 1945 में ब्रिटेन में आम चुनाव होते हैं। इस चुनाव में ब्रिटेन के popular prime minister Winston Churchill surprisingly चुनाव हार जाते हैं और इनकी जगह प्रधानमंत्री बनते हैं लेबर पार्टी के क्लेमेंट एटली। तो ये थे कंजर्वेटिव पार्टी के, याद रखना ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है that Winston Churchill belong to Conservative Party, और ब्रिटेन के लिए ये महानतम प्रधानमंत्रियों में से एक हैं। भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, बट हाँ ब्रिटेन के लोगों के लिए बिल्कुल हार के मुंह से इन्होंने ब्रिटेन को निकाला था 1940 में, और वर्ल्ड वॉर टू में इन्होंने यूके को जीत दिलवाई थी, of course with the help of USA and USSR, but still UK को जिस कंडीशन से इन्होंने बाहर निकाला वो काफी काबिले तारीफ था। लेकिन 1945 में जब आम चुनाव होते हैं तो ब्रिटेन के लोगों को लगा कि इस तरह का व्यक्ति जो युद्ध में देश को आगे ले जा सकता है, शायद वो शांति काल के लिए ठीक नहीं है, और बेहतर ये रहेगा कि हम एक ऐसे प्रधानमंत्री का चुनाव करें जो देश में बढ़ती बेरोजगारी से निपटने के लिए मदद करे और थोड़ा सा स्टेबल व्यक्तित्व हो, स्टेबल पॉलिटिकल कोएलिशन बनाकर चल सके, क्योंकि विंस्टन चर्चिल की सभी नेताओं से इतनी अच्छी बनती भी नहीं थी। तो ऐसे में क्लेमेंट एटली और उनकी लेबर पार्टी सत्ता में आते हैं। अब क्लेमेंट एटली 1946 में अनाउंस करते हैं कि भारत को आज़ादी देने के लिए, प्रारूप तय करने के लिए हम एक Cabinet Mission भेजेंगे। तो तीन सीनियर कैबिनेट मिनिस्टर्स को भेजा गया भारत, और ये अनाउंसमेंट हुआ था 15 मार्च 1946 को। तो एटली के दो अनाउंसमेंट्स हैं, एक 1946 में हुआ था और एक 1947 में हुआ था। तो ये वाला जो है क्लेमेंट एटली का अनाउंसमेंट, इसको ज़्यादा फेमस नहीं, अगर कभी एटली अनाउंसमेंट पूछ लें तो वो 1947 वाला माना जाएगा। खैर, मार्च 1946 में ये तो तय हो चुका था कि अब ब्रिटेन भारत को आज़ादी दे देगा, क्योंकि इन्होंने सीधी बात कर दी थी कि आप किस तरह से आज़ाद होना चाहते हो इसका प्रारूप तय कर लेते हैं और संविधान बनाना शुरू कर देते हैं भारत का। तो ऐसे में Cabinet Mission भेजा जाएगा। तो Cabinet Mission एक तरह से यूके की तरफ से अप्रूवल लग गया था, it was a stamp of authority कि अब तो भारत को आज़ादी मिलनी तय है। तो Cabinet Mission काफी सीरियसनेस के साथ भेजा गया था। जब इसे भेजा तब इन्होंने ये बातें नहीं करी कि डोमिनियन ले लेना, सेल्फ रूल ले लेना, मिलिट्री हमारे हाथ में रहेगी, इस तरह की कोई बात नहीं कही थी। इस बार Clement Attlee British prime minister ने सीधे तौर पर भारत को आज़ादी देने के बारे में ही बातें कही थी। अब एक सवाल आपके दिल में आया होगा कि अचानक ऐसा क्या हो गया कि आज़ादी दे दी। देखिए, 1945 में ब्रिटेन वर्ल्ड वॉर टू हारने के बाद काफी कमजोर हो गया था। यूके वाज वेरी वीक। उसके पास अब इतनी ताकत नहीं थी कि वो अपनी पुरानी कॉलोनीज को संभाल कर रख सके। दुनिया बदल चुकी थी। The world was a new place. पूरा साउथ ईस्ट एशिया उसके हाथ से चला गया था। जापान ने एक भारत को छोड़कर बाकी जापान ने इनका पूरा एम्पायर दक्षिण पूर्व एशिया में खत्म कर दिया था। तो यूके को समझ में आ गया कि भारत से भी बोरिया बिस्तर बांध के जाने का समय आ चुका है। आईएनए सुभाष चंद्र बोस की द्वारा लीड करी गई आर्मी, जिसके बारे में हम दो lecture पहले पढ़ चुके हैं, आईएनए ने यह बता दिया था कि अगर भारतीय सैनिक इनके खिलाफ हो जाते हैं तो ये एक या दो महीने के मेहमान हैं भारत में। ये बात इनको समझ में आ चुकी थी धीरे धीरे। एंड फाइनली भारत का जो राष्ट्रीय आंदोलन है, जिसको कांग्रेस और अन्य पार्टियां लीड कर रही थी, गांधी जी, नेहरू, पटेल, बोस, ये सारे नेताओं ने जो आंदोलन लीड किया था इतने साल, वो इतने बड़े स्तर पर अब हो चुका था कि 1940s के क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान इनके लिए लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन संभालना मुश्किल हो गया था। तो अब इन्हें धीरे धीरे समझ में आने लग गया था कि भारत को तो हम लंबे समय तक कंट्रोल नहीं कर सकते, आज नहीं तो कल या तो यहाँ बगावत हो जाएगी या फिर लोग खुद ही हमारे खिलाफ उठ खड़े होंगे, तो हमें तो एक महीने के अंदर अंदर देश खाली करना पड़ेगा। तो उससे बेहतर यह है कि हम अपने समय रहते अपने हिसाब से यहाँ से निकल चलें। तो ऐसे माहौल में Cabinet Mission भेजा जाता है 1946 की गर्मियों में भारत को। अब इसे Cabinet Mission क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें ब्रिटेन की सरकार की कैबिनेट के तीन सीनियर मंत्री थे और इनमें से एक मंत्री तो पहले भी भारत आ, आ चुके थे, स्टैफर्ड क्रिप्स, याद है ना आपको क्रिप्स मिशन 1942। तो ये वही स्टैफर्ड क्रिप्स हैं, फिर से आ गए थे। अब ये लेबर पार्टी ज्वाइन कर ली थी इन्होंने और मंत्री बना दिए गए थे बोर्ड ऑफ ट्रेड, यानी कि एक तरह से वित्त मंत्री या फिर आप कह सकते हो कॉमर्स मिनिस्टर इनको बना दिया गया था। Sir Pethick Lawrence, Pethick Lawrence was the minister for India, secretary of state for India. और तीसरे थे एवी अलेक्जेंडर, तो ये मिलिट्री बैकग्राउंड के व्यक्ति थे, फर्स्ट लॉर्ड ऑफ एडमिरालिटी, यानी कि आप कह सकते हो कि नेवी के चीफ हैं। नेवी में एक पॉलिटिकल अथॉरिटी वहां पर हुआ करती थी ब्रिटेन में उस समय, जिसको ये कहा जाता था फर्स्ट लॉर्ड ऑफ एडमिरालिटी। तो तीन बहुत ही senior minister, these are in fact the most senior ministers जो ब्रिटेन की कैबिनेट में थे, इन तीनों को भारत भेजा गया प्राइम मिनिस्टर क्लीमेंट एटली की तरफ से। तो नाम याद रख लेना, क्लीमेंट एटली। और किस पार्टी को बिलोंग करते थे ये? लेबर पार्टी को। और Winston Churchill belong to Conservative Party. 24 मार्च 1946 को ये मिशन आता है भारत और ये बैठकें करनी शुरू कर देता है। किसके साथ? भारत के सभी पॉलिटिकल पार्टी, सभी नेताओं के साथ बैठकें होती है। और अब बात इस बात अब इस बात की चर्चा हो रही है कि कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बनाना है। ये चर्चा नहीं हो रही है कि डोमिनियन दें आपको, सेल्फ रूल कैसा देना है, आधा अधूरा आज़ादी देनी है, पूरी आज़ादी देनी है। अब डिस्कशन हो रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में, आज़ाद भारत के बारे में, और सरकार कैसे बनेगी। हम सरकार आपको बनाने के लिए देंगे तो आप कोई इंटरिम सरकार बनाएंगे, एक टेम्परेरी गवर्नमेंट बनाएंगे। ये सारे डिस्कशंस चलते हैं कई हफ्तों तक और इसमें सभी पार्टियां शामिल। लेकिन सारा मामला आकर अटक जाता था पाकिस्तान की डिमांड पर। तो muslim league और मोहम्मद अली जिन्ना छह प्रांतों को अलग करके एक नया देश बनाना चाहते थे, मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री बनाना चाहते थे, और कांग्रेस ये बनने नहीं देना चाहती थी।
तो दोनों के बीच में कोई सहमति नहीं हो पाती। अगेन शिमला कॉन्फ्रेंस वाली प्रॉब्लम्स यहाँ पर भी सामने आती है। तो अल्टीमेटली ये जो Cabinet Mission है ये इतना फ्रस्ट्रेट हो गया कि इसने कुछ हफ्ते बाद खुद अनाउंस कर दिया अपने हिसाब से कि ये हमारे रिकमेंडेशन है, आप लोग आपस में तो कुछ सहमति कर नहीं पा रहे, हम अपने हिसाब से आपको बता रहे हैं कि ये भारत की आज़ादी का प्रारूप होगा। तो Cabinet Mission के द्वारा क्या सुझाव दिए गए, क्या रिकमेंडेशन दिए गए? सबसे पहला कि भारत की एक इंतरिम गवर्नमेंट होगी। अंतरिम शब्द जो होता है हिंदी का, उसका मतलब होता है temporary, between something, in the middle of two things. तो अभी भारत गुलाम है, आजाद होगा, उसके बीच में ट्रांजिशन को हैंडल करने के लिए एक सरकार बनाई जाएगी, उसे कहा जाएगा इंतरिम गवर्नमेंट। और इन्होंने कहा कि यूनियन ऑफ इंडिया बनाइए। ध्यान देना यहां पर यूनियन ऑफ इंडिया, इसका क्या मतलब है कि भारत एक देश होगा। इसने बंटवारे के बारे में बात नहीं करी थी। Cabinet mission did not accept the demand of Pakistan. इन्होंने कहा कि यूनियन ऑफ इंडिया बनेगा, लेकिन यहां पर केंद्र बहुत ही कमजोर होगा। तो इस यूनियन ऑफ इंडिया में केंद्र सरकार के पास केवल तीन शक्तियां होंगी, विदेशों से संबंध क्या रखने हैं, रक्षा और दूरसंचार। ये तीन मिनिस्ट्रीज के अलावा या इन तीन सब्जेक्ट्स के अलावा सारे पावर प्रांतों को दे दिए जाएंगे, प्रोविंसेस को दे दिए जाएंगे, और रेजिडुअरी पावर्स भी प्रांतों को जाएंगे। रेजिडुअरी समझते हैं आप कि जो यूनियन और सेंटर लिस्ट में नहीं है कुछ ऐसे पावर्स, तो वो पावर दे दिए जाएंगे ऑटोमेटिकली प्रोविंसेस को। तो इस प्रकार से केंद्र सरकार तो हो जाएगी कमजोर और राज्य सरकारें हो जाएंगी बहुत ही मजबूत। तो आप देख सकते हैं कि इन्होंने सिस्टम बनाना चाहा ऐसा जिसमें राज्यों के पास बहुत स्वायत्तता हो। ये क्यों किया गया? ये एक तरह से पाकिस्तान की डिमांड को ना मानकर एक मिडिल ग्राउंड दिया गया था कि जो राज्य हैं वो काफी हद तक स्वायत्त होंगे। तो सिंध, पंजाब, बंगाल, जहां पर muslim league कह रही थी कि अलग देश चाहिए, उन प्रांतों को ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, वो अपने हिसाब से अपनी गवर्नेंस चला पाएंगे। अब इन प्रांतों को किस तरह से बांटा जाएगा, किस ग्रुप में रखा जाएगा, ये भी Cabinet Mission ने बताया। तो Cabinet Mission ने कहा कि तीन ग्रुप्स होंगे स्टेट्स के, group A, group B, group C. और आप इन्हें ध्यान से देखेंगे तो आइए मैप में ही आपको बता देता हूं। तो ये वाला जो ग्रुप ए है ये सभी हिंदू मेजोरिटी स्टेट्स हैं। तो मोस्टली आज जो भारत है वो सारे स्टेट इसमें ग्रुप ए में आ गए। ग्रुप बी को अगर आप देखें, Sindh, Punjab, North West Frontier Province, Balochistan, तो this is more और लेस टुडेज पाकिस्तान। और तीसरा ग्रुप है यहाँ पर ईस्ट बंगाल और असम। तो एक तरह से जो muslim league की डिमांड थी उसको मान लिया गया और ये भी कहा कि इन प्रांतों के पास ये पावर होगी कि वो अपना अलग संविधान बना सकेंगे। तो केंद्र का एक संविधान होगा और राज्यों का अलग संविधान होगा। तो जैसा सिस्टम आज यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में है, कुछ उस प्रकार का सिस्टम यहाँ पर Cabinet Mission प्रपोज करके चला गया। और इसमें भी मुस्लिम मेजॉरिटी और हिंदू मेजॉरिटी एरियाज को अलग अलग ग्रुप्स में रखा गया, लेकिन देश का विभाजन करने की कोई बात नहीं थी। कंट्री एक ही रहेगा, यूनियन ऑफ इंडिया एक रहेगा, सरकार केंद्र में एक ही रहेगी। इस मैप में एक बात ध्यान से देखिए, जो भी पिंक कलर का एरिया है वो डायरेक्ट ब्रिटिश रूल में है, लेकिन भारत का एक बड़ा हिस्सा, लगभग 40% हिस्सा येलो कलर में आपको नजर आएगा। और ये येलो कलर क्या है? These are all princely states. तो इन प्रिंसली स्टेट्स का क्या होगा? Cabinet Mission ने कहा कि प्रिंसली स्टेट्स की अपनी पावर बनी रहेगी और इनके पास जितने भी कानून बनाने के अधिकार हैं, ऑल द सब्जेक्ट्स जो अभी उनके पास हैं वो आगे भी उनके पास बने रहेंगे। केवल जो तीन डिफेंस, कम्युनिकेशन और फॉरेन रिलेशंस, ये तीन इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स जो दिए गए हैं यूनियन गवर्नमेंट को, केवल ये इनसे लिए जाएंगे, बाकी सारा अधिकार प्रिंसली स्टेट्स का बना रहेगा। तो इस पूरी स्कीम से आपको ये समझ में आ गया होगा कि Cabinet Mission ने ना तो muslim league की डिमांड को माना, muslim league की डिमांड थी कि पूरा पाकिस्तान अलग देश बनना चाहिए, ना तो ये डिमांड उनकी एक्सेप्ट हुई, और दूसरी ओर कांग्रेस की डिमांड थी कि देश टूटना नहीं चाहिए, तो कांग्रेस की भी डिमांड एक्सेप्ट हो गई कि देश नहीं टूट रहा, there is a union of India. तो एक बार को तो दोनों राजी हो गए, muslim league कांग्रेस दोनों ने कहा हाँ हाँ सब बढ़िया, एवरीथिंग is good. तो शुरुआती कुछ दिनों के लिए दोनों बहुत ही खुश थे, दोनों ने कहा कि Cabinet Mission बहुत है, बहुत ही अच्छा है, इट इज़ द बेस्ट. लेकिन जैसे जैसे उनको ये प्लान डिटेल में समझ में आया, जैसे जैसे डिस्कशंस आगे बढ़े और फाइनली जब अनाउंसमेंट्स होते हैं उसके बाद दोनों ही नाराज हो गए। कांग्रेस ने कहा कि देखो ये कमजोर केंद्र सरकार हमें बिल्कुल मंजूर नहीं है, we do not want a weak centre, बिल्कुल भी नहीं चाहिए ये। और इसमें भी सबसे ज्यादा इंस्ट्रूमेंटल थे जवाहरलाल नेहरू। तो नेहरू ने कहा कि अगर केंद्र सरकार कमजोर हो गई तो देश आज नहीं तो पांच साल दस साल में बिखर जाएगा। और दूसरा कारण था कि ये तीन तरह का प्रांतों का विभाजन, ये भी मंजूर नहीं है, क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, एक तरह से सेमी ऑटोनॉमी दी जा रही है मुस्लिम मेजोरिटी एरियाज को, अलग देश ना देकर उन्हें देश के अंदर एक अलग देश की व्यवस्था के रूप में रखा जा रहा है। So they would be like a country within a country. तो इसीलिए कांग्रेस ने कहा कि हमें Cabinet Mission का पूरा प्लान मंजूर नहीं है। तो इन दो पॉइंट्स की वजह से कांग्रेस ने Cabinet Mission को रिजेक्ट कर दिया, लेकिन पूरी तरह से रिजेक्ट नहीं किया। Cabinet Mission के द्वारा एक सुझाव दिया गया था कि भारत के लोग अपनी संविधान सभा बना लें, Constituent Assembly बना लें, और इससे आगे संविधान बनाने का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। ये कांग्रेस ने बिल्कुल एक्सेप्ट कर लिया, they were very happy with this. उन्होंने कहा ठीक है, ये काम बढ़िया है, इसको हम कर लेते हैं, इंटरिम गवर्नमेंट भी बनेगी, वही इस Constituent Assembly से बनेगी, और ये दोनों काम हम स्टार्ट कर सकते हैं। तो देखिए अब भारत में शुरू होता है Constituent Assembly बनाने का काम। लेकिन अब संविधान सभा बनाने में भी एक चैलेंज था कि ये जो येलो कलर के प्रिंसली स्टेट एरियाज आपको नजर आ रहे हैं, यहां से कौन प्रतिनिधित्व करेगा इनका? क्या राजा महाराजा खुद आएंगे बैठने के लिए Constituent Assembly में, या फिर ये अपने नुमाइंदे भेजेंगे? अगर नुमाइंदे भेजेंगे तो वो किस तरह के लोग होंगे? तो इस तरह के डिबेट स्टार्ट हो गए थे। और Constituent Assembly सिलेक्ट कैसे होगी, उसका चुनाव कैसे होगा, ये भी एक बहुत बड़ा इशू था। तो देखिए Constituent Assembly 389 सदस्यों की बननी तय हुई, 389 सदस्य। ये नंबर कैसा आया? देखो एक रफ उन्होंने डिवीजन कर लिया कि भारत की जितनी आबादी है, लगभग 39-40 करोड़ के आसपास आबादी थी, भारत पाकिस्तान बांग्लादेश आज का जो है उसकी पूरी मिलाकर उस समय 40 करोड़ के आसपास आबादी थी। तो एक मिलियन यानी कि 10 लाख लोगों पर एक नुमाइंदा, एक प्रतिनिधि होना चाहिए। ये प्लान करके उन्होंने Constituent Assembly की स्ट्रेंथ 389 डिसाइड करी, जिसमें से ब्रिटिश इंडिया को मिली 296 सीट और जो येलो कलर में आपको प्रिंसली स्टेट्स नजर आ रहे हैं इन्हें मिली 93 सीट्स। तो ये आंकड़ा आपको याद रखना है, एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाता है। 296 from British controlled territories. British India का मतलब है जो ये पिंक कलर का एरिया जितना भी है जो डायरेक्टली ब्रिटिश शासन के अधीन था, और 93 है प्रिंसली स्टेट से।
अब इस 296 में से भी 292 ये आएंगी गवर्नर्स प्रोविंसेस से और 4 चीफ कमिश्नर प्रोविंसेस। तो टोटल 15 प्रोविंसेस थे, जिनमें से 11 बड़े प्रांत थे, 4 छोटे छोटे प्रांत थे चीफ कमिश्नर चीफ कमिश्नर्स प्रोविंसेस, जैसे कि अजमेर, ये थोड़े छोटे प्रांत थे, इनमें चीफ कमिश्नर का ऑफिस हुआ करता था। तो टोटल 15 प्रांत थे, लेकिन जो बड़े बड़े प्रोविंसेस या स्टेट्स हैं दे वर नंबरिंग 11। चाहे प्रिंसली स्टेट हो चाहे ब्रिटिश इंडिया हो, सभी जगह फॉर्मूला यही रखा गया था कि 10 लाख लोगों पर एक प्रतिनिधि होना चाहिए। और जो भी हिंदू, मुस्लिम और सिख पॉपुलेशन थी उसकी आबादी के अनुपात में वहां पर मेंबर्स रखे गए। तो मान लो कि पंजाब प्रांत में अगर 40% मुस्लिम है तो 40% सीट्स असेंबली में भी, Constituent Assembly में भी मुस्लिम्स को जाएंगी। तो इस प्रकार से मुस्लिम और सिखों के लिए अलग से सीट रखी गई और बाकी जनरल कैटेगरी में रखी गई। So everyone except Muslim and Sikh, so that is Hindu, Jain, Buddhist, everyone comes under general. तो यहां पर याद रखना कि कोई भी डिप्रेस क्लासेस के लिए या फिर शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए किसी भी प्रकार का अलग रिजर्वेशन का प्रावधान इस समय Constituent Assembly में नहीं रखा गया था। केवल धर्म के आधार पर कुछ सीटों का रिजर्वेशन यहां पर किया जाता है। अब ये जो मेंबर्स हैं Constituent Assembly के, क्या ये आम चुनाव के माध्यम से आए थे? जी नहीं, इनको चुनने के लिए आम लोगों ने वोटिंग नहीं करी। मान लीजिए यूनाइटेड प्रोविंसेस है, आज का जो उत्तर प्रदेश है, तो इस यूनाइटेड प्रोविंसेस की जो स्टेट की असेंबली थी, प्रोविंशियल असेंबली, जिसके चुनाव कब हुए थे याद है ना, 1946 जनवरी में चुनाव हुए थे, पिछले lecture में बताया था। तो उस चुनाव में जीते हुए जो प्रतिनिधि हैं, जो यूनाइटेड प्रोविंसेस की असेंबली के सदस्य हैं, वो अब वोट डालेंगे अपने राज्य या अपने प्रांत के Constituent Assembly मेंबर के लिए। तो यूनाइटेड प्रोविंसेस से संविधान बनाने के लिए संविधान सभा में कौन जाएगा ये तय करने वाले प्रोविंशियल असेंबली के मेंबर्स थे, आम नागरिक नहीं थे। और यहां पर प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का इस्तेमाल किया गया था वोटिंग के दौरान। ये तरीका क्या होता है मैं आपको पॉलिटी में समझाऊंगा। अब जो भी रिप्रेजेंटेटिव्स थे प्रिंसली स्टेट के, वो डायरेक्टली इन राजा महाराजाओं के द्वारा नामित किए गए थे। यहां पर कोई चुनाव नहीं हुए थे, तो प्रांतों में तो चुनाव हो गए, लेकिन प्रिंसली स्टेट्स के अंदर डायरेक्ट नॉमिनेशन के माध्यम से इनको चुन लिया गया। तो इस प्रकार से हमारे देश की जो संविधान बनाने वाली सभा थी, Constituent Assembly, वो आधी तो चुनकर आई थी इलेक्शंस के माध्यम से और आधी डायरेक्टली नॉमिनेटेड थी। तो ये सवाल डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाता है कि what was the nature of the constituent assembly, was it elected, was it nominated, क्या अंग्रेजों ने बनाई थी? जी नहीं, अंग्रेजों ने नहीं बनाई थी, आधी असेंबली चुनकर आई थी और बाकी की आधी भारत के प्रिंसली स्टेट्स के राजा महाराजाओं के द्वारा नॉमिनेटेड सदस्यों से बनी थी। Constituent Assembly के मेंबर्स को चुनने के लिए जुलाई 1946 में चुनाव होते हैं और ये चुनाव 1946 की जनवरी वाले चुनाव से अलग हैं। ओके, तब प्रांतों के इलेक्शन हुए थे, अब इन इलेक्शंस में जीते हुए लोगों ने जुलाई में वोट डाला to send their respective members for constituent assembly. तो इन चुनाव में आम लोगों ने वोट नहीं दिया था, ये बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर जो 214 जनरल सीट्स थी उनमें से कांग्रेस 205 जीत जाती है, 78 मुस्लिम सीट्स रिजर्व थी उनमें से 73 muslim league जीत जाती है। तो फिर से आप देख रहे हैं कि बिल्कुल वही 1946 वाले चुनाव जो हुए थे, आम चुनाव, उसी की पैटर्न पर यहाँ muslim league और कांग्रेस के बीच में पूरी तरह ध्रुवीकरण हो चुका है। ज़्यादातर मुस्लिम सीट्स पर muslim league जीत रही है और आम सीटों पर कांग्रेस जीत रही है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि कांग्रेस टोटल 208 सीट्स जीतती है, 73 muslim league और बाकी की 15 सीट अन्य पार्टियों के पास गई थी। तो 296 मेंबर्स थे, 296 मेंबर्स Constituent Assembly में जो ब्रिटिश इंडिया से थे, और बाकी के 93 अगर आप जोड़ लेंगे तो ये कहाँ से आए थे? प्रिंसली स्टेट से। लेकिन शुरुआती समय में 1946 में प्रिंसली स्टेट्स ने अपनी सीटों को फुलफिल नहीं किया। इनफैक्ट जब भारत आज़ाद होने के कगार पर था 1947 में, जब देश आज़ाद होने से पहले यूनिफाई हो रहा था, उस समय इन्होंने अपने मेंबर्स भेजने स्टार्ट किए और लगभग 5-6 महीने बाद जाकर इनके मेंबर्स आकर असेंबली के डिबेट्स में शामिल होते हैं। तो नवंबर 1946 तक संविधान सभा पूरी तरह से बनकर तैयार हो चुकी थी और इसने अपना काम शुरू कर दिया था। सो नवंबर 1946 Constituent Assembly बनाई गई और cabinet mission plan के अनुसार इसे बनाया जाता है। 9 दिसंबर को इसकी पहली मीटिंग होती है और इसमें ना तो muslim league शामिल हुई, तो muslim league के जो ये 73 मेंबर्स हैं ये शामिल नहीं हुए थे, और प्रिंसली स्टेट्स के 93 मेंबर शामिल नहीं हुए थे। तो 70 और 93 ये दोनों ही मेंबर्स यहाँ पर इसमें शामिल नहीं थे। सो आउट ऑफ 389 यहाँ पर कई सदस्य एब्सेंट हैं। 9 दिसंबर 1946 को Constituent Assembly की पहली मीटिंग होती है और इस मीटिंग में muslim league शामिल नहीं हुई क्योंकि उसने अब तक Cabinet Mission plan को पूरी तरह से रिजेक्ट कर दिया था। तो यहाँ पर ना तो muslim league के 73 मेंबर्स शामिल हुए और ना ही प्रिंसली स्टेट के 93। तो केवल 211 सदस्यों के साथ भारत की संविधान सभा बैठती है और अपना काम शुरू कर देती है। संविधान सभा के पहले टेम्परेरी प्रेसिडेंट के रूप में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अपॉइंट किया गया था। ये परंपरा हमने फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के तरीके से ली थी, वहां पर भी जो सबसे ओल्डेस्ट मेंबर होता है उसको प्रेसिडेंट अपॉइंट कर दिया जाता है। इसके बाद Constituent Assembly में से ही इंटरिम गवर्नमेंट बनती है। तो जो सदस्य चुनकर Constituent Assembly में पहुंचे थे उन्हीं में से कुछ लोगों को मंत्री बना दिया गया और भारत की पहली कैबिनेट बनती है। So this is the interim government of India which is a temporary government. तो 1946 में ये बनकर तैयार होती है और 1951 तक, जब तक एक ट्रांजिशन पीरियड है, देश आजाद हुआ, संविधान बना, उस समय तक ये सरकार काम करती है 5 साल के लिए। और 1951 के एंड में देश में चुनाव होते हैं। सो 51 नवंबर दिसंबर एंड 1952 जनवरी, उस समय चुनाव होते हैं और उन्नीस सौ बावन में आज़ाद देश की पहली सरकार चुनकर अपॉइंट करी जाती है। तो 1951 तक देश के अंदर कौन सी सरकार चल रही थी? यही इंटरिम गवर्नमेंट चल रही थी। तो इस गवर्नमेंट में external affairs and Commonwealth relations का पद जाता है जवाहरलाल नेहरू को। याद रखिए 1946 में जब ये बनी थी सरकार तब प्राइम मिनिस्टर का पद नहीं था। 1947 में जिस दिन देश आज़ाद हुआ उस दिन के बाद से जवाहरलाल नेहरू प्राइम मिनिस्टर बने। तो उसके पहले he was the external affairs and Commonwealth relations, क्योंकि अभी भी पूरी जो इंटरिम गवर्नमेंट है वो किसके अधीन चल रही है? वाइस रॉय के अधीन है। ओके, सो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर का पद अभी नहीं है। फिर उसके बाद Sardar Vallabh Bhai Patel home minister, information and broadcasting minister, doctor Rajendra Prasad food and agriculture minister, आगे चलकर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद देश के पहले राष्ट्रपति अपॉइंट होते हैं। Doctor John Mathai industry and supply minister, Jagjivan Ram labour minister, Sardar Baldev Singh defence minister, C H Bhabha works mines and power, Liaquat Ali Khan finance minister, Abdur Rab Nishtar post and air, Asaf Ali railway transport, C Rajagopalachari education arts, I I Chundrigar commerce और Ghazanfar Ali Khan health and lastly Joginder Nath Mandal law minister. अब यहां पर आप देखेंगे कुछ यूनिक बातें। आपने कभी अब लियाकत अली खान का नाम भारत की राजनीति में नहीं सुना होगा, आपने जोगिंदर नाथ मंडल का नाम नहीं सुना होगा। तो ये सभी बाद में पाकिस्तान में चले गए थे क्योंकि ये सभी सदस्य उन एरियाज से आते थे जो आगे चलकर पाकिस्तान बन जाते हैं। तो अभी पाकिस्तान बना नहीं है, लेकिन 1947 में 15 अगस्त को जब देश आज़ाद हुआ उस समय पाकिस्तान अलग हो चुका था। तो इनमें से कई लोग पाकिस्तान की कैबिनेट में जाकर मंत्री बन जाते हैं और यहाँ पर इनकी जगह नए मंत्रियों को अपॉइंट किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, भारत के पहले लॉ मिनिस्टर बनते हैं डॉक्टर बी आर अंबेडकर। तो जोगिंदर नाथ मंडल जो हैं ये पाकिस्तान के लॉ मिनिस्टर बन जाते हैं। तो इन सभी मिनिस्टर्स के पोर्टफोलियो और नाम आपको याद होने चाहिए। इनमें से खास करके जो ये शुरुआती 10 हैं इनके बारे में अक्सर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो देखिए, cabinet mission plan का क्या रोल था भारत में। Cabinet Mission plan बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आज़ादी का एक फाइनल अप्रूवल था और इसने भारत की आज़ादी के प्रारूप को तय किया था, जैसे कि Constituent Assembly, इंटरिम गवर्नमेंट, ये सब कुछ Cabinet Mission ने बता दिया। हालांकि Cabinet Mission का बताया हुआ देश का जो प्लान है, यूनियन ऑफ इंडिया किस प्रकार का होगा, वो इंप्लीमेंट नहीं हुआ क्योंकि पाकिस्तान भारत अलग हो जाते हैं और दोनों जगह मजबूत सेंटर की वाली सरकार बनाई जाती है। लेकिन Cabinet Mission plan का Constituent Assembly के डिबेट्स पर काफी असर था। इनफैक्ट ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, फेडरलिज्म जैसे जब डिबेट्स चल रहे थे उसमें Cabinet Mission plan का कई बार जिक्र भी हुआ था। और Constituent Assembly ने ये खुद बात एक्नॉलेज करी थी कि उसे बनाया ही Cabinet Mission plan के अनुसार गया है, लेकिन ये अंग्रेजों के द्वारा बनाई गई या अंग्रेजों से पावर लेने वाली संस्था नहीं है, इसे चुनकर भारत के लोगों ने भेजा था। तो इसीलिए इसकी जो लेजिटिमेसी है वो भारत के लोगों के कारण है। संविधान बनाने के लिए इसकी वैधता अंग्रेज तय नहीं करते थे, इसकी लेजिटिमेसी, इसकी वैधता भारत के लोगों के कारण थी। लेकिन फिर भी शुरुआती एक साल में Cabinet Mission plan को काफी तवज्जो दी गई क्योंकि उस प्लान के अनुसार अगर Constituent Assembly चलती तो muslim league के सदस्य उसे ज्वाइन कर सकते थे। अगर Cabinet Mission plan को नकारते हुए उस समय की Constituent Assembly, जो मोस्टली कांग्रेस के नेताओं के द्वारा ही बनाई गई थी, अगर वो कह देते कि हम सीएमपी को रिजेक्ट कर देते हैं तो इसका मतलब muslim league उन्हें कभी फिर से रीज्वाइन नहीं कर पाते। तो उस वक्त उम्मीद यही थी 1946 के दिसंबर तक तो कि कम से कम muslim league वापस आ जाएगा और एक ही देश रहेगा।
अब बात करते हैं कि muslim league ने Cabinet Mission को क्यों रिजेक्ट कर दिया, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए, muslim league के दो इंपॉर्टेंट नेता यहाँ पर आपको नजर आ रहे हैं, Mohammad Ali Jinnah and this is Hussain Shaheed Suhrawardy. Suhrawardy का नाम अभी आगे वाले कुछ मिनटों में भी आपको फिर से जानने को मिलेगा। तो Cabinet Mission पहले तो इन्होंने अप्रूव कर दिया कि बहुत बढ़िया, मुस्लिम प्रांतों को इतनी स्वायत्तता मिल रही है और हमारा काम आसानी से चल जाएगा। लेकिन कांग्रेस जो है वो एक कमजोर सेंटर को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं थी। तो जिन्ना देख रहे थे, muslim league देख रही थी कि कांग्रेस में किस तरह के डिबेट हो रहे हैं। कांग्रेस में आपस में जो डिस्कशंस हो रहे थे उसमें जवाहरलाल नेहरू ने साफ कह दिया था कि कांग्रेस कभी भी एक कमजोर सेंट्रल गवर्नमेंट को स्वीकार नहीं करेगी। अगर हमें आज़ाद देश चाहिए, मजबूत देश चाहिए जो टूटे ना भविष्य में, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि देश पाँच दस साल बाद बिखर ना जाए, तो एक मजबूत केंद्र सरकार का होना बहुत ज़रूरी है। तो चाहे कांग्रेस ने Cabinet Mission को अब ओके कर दिया था, लेकिन जिन्ना समझ गए थे कि ये कभी भी कमजोर सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं रहने देंगे। अल्टीमेटली Constituent Assembly में इनकी मेजॉरिटी है, यानी कि कांग्रेस की मेजॉरिटी है, तो ये ऐसे कानून लाएंगे, इस तरह के आर्टिकल्स संविधान में डालेंगे कि सेंटर मजबूत होगा। तो एक बार अंग्रेज यहां से चले जाएं, उसके बाद Constituent Assembly में जो मर्जी हो वो करके सेंटर को पावरफुल कर दिया जाएगा और ये जो राज्यों को स्वायत्तता दी गई है अभी ब्रिटिश Cabinet Mission प्लान के द्वारा, ये बाद में छीन ली जाएगी। तो इसीलिए जिन्ना ने इस बेसिस पर इस पूरे प्लान को रिजेक्ट कर दिया। हालांकि कांग्रेस ने कभी ऐसा ओपनली कहा नहीं था, लेकिन ये बात बिल्कुल सच है कि जवाहरलाल नेहरू ने साफ कह दिया था कि कमजोर सेंटर हमें मंजूर नहीं होगा, ये देश को बिखराव के लिए जिम्मेदार हो सकता है, it could lead to the divisions of India. तो long story short, Mohammad Ali Jinnah और muslim league ने भी Cabinet Mission को रिजेक्ट कर दिया। जुलाई के महीने में muslim league काउंसिल बॉम्बे में मुलाकात करती है और पाकिस्तान की डिमांड को फिर से जोर शोर से सामने रखा जाता है। और अब जिन्ना डायरेक्टली कह देते हैं कि पाकिस्तान की डिमांड के अलावा हमें कुछ भी मंजूर नहीं है और पाकिस्तान या तो ब्रिटिश सरकार हमें दे दे, नहीं तो अब हम उसे लेकर रहेंगे। और कैसे लेंगे? डायरेक्ट एक्शन के माध्यम से। तो ये डायरेक्ट एक्शन क्या है कि हम पूरा जोर लगा देंगे पाकिस्तान बनाने के लिए और Direct Action Day मनाया जाएगा 16 अगस्त 1946 को। तो जुलाई के muslim league के इस मीटिंग में, काउंसिल मीटिंग थी, उसमें यह तय किया गया कि 16 अगस्त को Direct Action Day के रूप में मनाया जाएगा। ये डायरेक्ट एक्शन क्यों किया जा रहा है? तो सीधा एक्शन करना है हमें पाकिस्तान हासिल करने के लिए। और जिन्ना ने 16 अगस्त 1946 को जो यहाँ पर भाषण दिया था Direct Action Day के दिन, उसमें साफ कहा था कि either we will have a divided India और अ डिस्ट्रॉयड इंडिया, या तो भारत बटेगा, पाकिस्तान बनेगा, या फिर भारत बर्बाद होगा। तो ये कहते हुए Direct Action Day के दिन स्पीचेस दी जाती हैं। तो 16 अगस्त को कलकत्ता में जब ये रैली बुलाई गई जहां पर जिन्ना ने स्पीच दी थी, इस स्पीच को देने के बाद लोगों की भावनाएं बहुत भड़क गई और जो भी muslim league के समर्थक यहाँ आए थे, लाखों की भीड़ थी, इन्होंने शहर के अंदर दंगा शुरू कर दिया। तो कम्युनल टेंशन बहुत बढ़ा हुआ था, ऑलरेडी कम्युनल टेंशन काफ़ी हाई था और अब डायरेक्टली राइट शुरू हो जाते हैं। तो भीड़ इकट्ठी हो रखी थी। मुस्लिम्स ने ये कहा था कि पूरा शहर बंद होना चाहिए, स्ट्राइक होनी चाहिए 16 अगस्त के दिन। हिंदूज ने कहा था कि नहीं, स्ट्राइक नहीं होगी, सभी दुकानें खुली रहेगी।
अच्छा, बंगाल में उस वक्त सरकार किसकी थी? muslim league की, ठीक है। तो muslim league की सरकार थी, चीफ मिनिस्टर या उस समय प्राइम मिनिस्टर का पद कहा जाता था इसे, वो थे ये हुसैन शहीद सोहरावर्दी। तो सोहरावर्दी आगे चलकर पाकिस्तान के भी प्राइम मिनिस्टर बने थे। So he was the prime minister of Bengal. Technically उस पद को प्राइम मिनिस्टर कहते थे, पोजीशन आज के मुख्यमंत्री के बराबर है, ठीक है, चीफ मिनिस्टर के बराबर। तो बंगाल में मुख्यमंत्री थे हुसैन शहीद सुहरावर्दी, muslim league की सरकार थी। इन्होंने पुलिस को इनडायरेक्टली कह दिया था कि आपको कुछ नहीं करना है, जो हो रहा है उसको होने दीजिए। और ऐसे में शहर में ज़बरदस्त दंगा भड़कता है और केवल तीन दिन के अंदर 6000 से 10,000 के बीच में लोग मारे गए। कई एस्टिमेट्स 4000 कहते हैं, कोई 6000 कहता है, कुछ एस्टिमेट्स 10,000 तक भी बताते हैं, but 6000 is a very accepted figure कि शहर में, केवल कलकत्ता में, ठीक है, ये पूरे भारत की बात नहीं कर रहा हूँ, केवल कलकत्ता में 6000 हिंदू और मुसलमानों को मार दिया गया इन दंगों में, और मरने वालों में ज़्यादा लोग हिंदू थे, ठीक है। ये भी बिल्कुल फैक्ट था कि ज़्यादातर जो मारे गए थे उनमें हिंदू शामिल थे, और कई महिलाओं का बलात्कार किया गया, कईयों के हाथ पांव काट दिए गए। तो तीन दिन तक शहर में पूरा अराजकता का माहौल था। पुलिस कुछ नहीं करती है क्योंकि सोहरावर्दी ने पुलिस को छुट्टी पे भेज दिया था तीन दिन के लिए कि आप छुट्टी पे चले जाओ। तीन दिन तक दंगा फसाद चलता है शहर में। उसके बाद आर्मी भेजती है ब्रिटिश गवर्नमेंट, और उसके बाद वाइस रॉय का रूल लगा, लागू कर दिया जाता है इक्कीस या बीस अगस्त को। कुल मिलाकर एक हफ्ते तक जो ये दंगा फसाद चला था कलकत्ता में, इसमें छः हज़ार लोगों की डेथ हो जाती है। अब ये जो राइटिंग थी, ये दंगा था, अगस्त 1946 में था, ठीक है, टाइमलाइन नोट कर लेना आप, 1946 अगस्त में, हम आज़ादी से एक साल पहले। यहां से जो ये दंगों की आग देश में लगती है, ये एक साल तक नहीं बुझी। कलकत्ता, उसके अगले महीने नोआखली, उसके अगले महीने पंजाब, फरवरी ऑनवर्ड्स पंजाब में इतने ज़बरदस्त दंगे शुरू हुए जो दो साल तक नहीं रुके थे। तो ये लगातार दंगे चलते रहते हैं और इवन पार्टीशन के बाद ये पार्टीशन राइट्स का रूप ले लेते हैं। तो पहले देश अलग करने के लिए दंगा, फिर देश अलग हो गया उसके बाद दंगा, तो दो साल तक दंगों की आग में देश झुलसता रहता है। और स्थिति इतनी खराब हो जाती है इस एक साल में कि अंग्रेजों को समझ में आ जाता है कि या तो ये देश हमें छोड़कर अभी जाना पड़ेगा और देश अलग करके जाना पड़ेगा, वरना यहाँ गृह युद्ध छिड़ जाएगा और इस गृह युद्ध के जिम्मेदार ब्रिटिश गवर्नमेंट होगी, और वो ब्रिटिश गवर्नमेंट बिल्कुल जिम्मेदारी नहीं लेना चाहती थी। लॉन्ग स्टोरी यही शॉर्ट है, बाकी आज़ादी तो एग्जैक्टली कैसे मिली वो आपको मैं अगले lecture में बता ही दूंगा। तो तब तक के लिए नेक्स्ट lecture का वेट करें, that will be the last lecture. अब केवल 1947 के इवेंट्स हमें डिस्कस करना बाकी है। बेसिकली हमें Mountbatten plan, Dickie Bird plan, plan Balkan और इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट, ये सब कुछ डिस्कस करना है। इनको डिस्कस करके हम हमारा lecture खत्म कर देंगे। आज रात आठ बजे मेरी एक एमसीक्यू की क्लास होने वाली है जिसमें मैं पॉलिटी बेस्ड एमसीक्यूज को डिस्कस करूंगा। इसको जरूर ज्वाइन करें, it will be a live special class. इसका लिंक नीचे पहले कमेंट में दिया गया है। पॉलिटी के क्वेश्चंस को आप लोग हल्के में लेते हैं, बिल्कुल भी हल्के में ना लें। मैंने बाय द वे इसी तरह की एक सीरीज हिस्ट्री एमसीक्यूज की भी चलाई थी, आप चाहें तो उन लेक्चर्स को भी देख सकते हैं। Unacademy ऐप पर आपको मेरे फ्री क्लासेस मिल जाएंगे। हमारे सभी कोर्सेस आप ईएमआई ऑप्शन पर भी अवेल कर सकते हैं, so do check out the EMI option. इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जो पहला लिंक है वो ईएमआई के बारे में आपको गाइड कर देगा। फ्री टेस्ट सीरीज है, इनका फायदा उठाइए। अनलॉक कोड महिपाल का इस्तेमाल करके सारे फ्री कंटेंट को आप अनलॉक कर सकते हैं। कॉम्बैट में भी हिस्सा लीजिए, स्कॉलरशिप जीतने का आपके पास मौका होगा। रविवार सुबह ग्यारह बजे कॉम्बैट होता है। Thank you very much for watching this, have a great day.